परिचय जैसा कि हम पहले से ही जानते हैं कि पौधे वर्ज गैसों से प्रकार संग्षलेशन द्वारा और पशु श्वसन द्वारा छुटकारा पाते हैं हाँ लेकिन ठोस और तरल वर्ज पदार्थ तो अभी भी उनके शरीर में होते हैं तो हम कह सकते हैं कि वो जैव प्रक्रिया जिसके द्वारा जीव हानिकारक उपापचई अपशिष्टों से छुटकारा पाते हैं उच्छ सर्जन कहलाती है ये उच्छ सर्जन अलग-अलग जीवों में अलग-अलग तरह से होता है हाँ, एक कोशकी जीव इन अपशिष्टों को साधारन विसरन द्वारा शरीर के बाहर स्थित जल में निकालतेते हैं जैसे अमीबा में ये जैव द्रव्य जिल्ली से होकर होता है जबकि जटिल बहु कोशकी जीवों में उच्छ सर्जन के लिए कुछ विशेश अंग होते हैं प्लाटे हलमिंथिस में उच्छी अंग प्रोटो-निफरीडिया या फ्लेम कोशिकाएं होती है जबकि अनलिडावर के जीवों में ये अंग निफरीडिया होता है हाँ और संधीपाद जीवों में उच्छी अंग नितंबीय ग्रंथियां जैसे स्पर्ष तंतु अत्वा हरित ग्रंथी और मैलपीगी नलिखाएं होती हैं जबकि मोलस्क में व्रिक होते हैं ठीक इसी तरह शूल चर्मियों में त्वचा पर उपस्थित पोफ्यूली उच्छी अंग होते हैं जबकि यूरो कॉडेट में तंत्रिका ग्रंथी और सिफेलो कॉडेट में प्रोटो नेफरीडिया ये कार्य करती हैं कशे रुकी जीवों में उचसर्जन के लिए एक जोड़ी व्रिक होता है तो आओ इस विशे में विस्तार से चर्चा करें उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पशुओं और पौधों में उचसर्जन को समझना उचसर्जन के प्रकारों के बारे में जानना मानव में उचसर्जन को समझना उचसर्जन सम्बंधी सभी अंगों के बारे में जानना फेपणों द्वारा होने वाले उस सर्जन को समझना त्वाजा से होने वाले उस सर्जन के बारे में जानना ब्रीदांत्र से होने वाले उस सर्जन को समझना मोत्र प्रणाली की सनचना और कारे प्रणाली को समझना व्रिकों की सनचना और कारे प्रणाली को समझना मूत्रवाहिनी की सनचना और कारे प्रणाली के बारे में जानना मूत्राशय की सनचना और कारे प्रणाली के बारे में जानना व्रिक काणों की सनचना और कारे प्रणाली को समझना कृत्रिम व्रिक और अपोहन का अध्ययन करना मानव में उत्सर्जन मानव में प्रात्मिक उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ी व्रिक, एक जोड़ी मूत्र वाहिनी, एक मूत्राशय और एक मूत्र मार्ग होता है जबकि मनुष्य के माध्यमिक उत्सर्जन तंत्र में फेपड़े, त्वचा, बड़ी आत्थ और यक्रित शामिल है फेपड़ों द्वारा उत्सर्जन फेपड़े श्वासन के समय उत्पन्ध हुई कार्बन डायोकसाइड और जलवाश्प का उत्सर्जन करते हैं त्वचा द्वारा उत्सर्जन त्वचा में इस्थित स्वेद ग्रंथी की साहिता से त्वचा यूरिया, लवन तथा जल को उत्सर्जित करती है स्वेद यानी पसीना त्वचा में छोटे-छोटे छिदरों से बाहर निकलता है ब्रीदांत्र द्वारा उत्सर्जन ब्रीदांत्र गुदा की साहिता से नापचने योग की भोजन को मल के रूप में बाहर निकाल देती है यह अपशिष्ट पदार्थों का भंडारंक्षित्र है जहां ये बाहर निकाले जाने की प्रतीक्षा करते हैं मूत्र उत्सर्जन तंत्र वे अंग जो मूत्र को बनाते हैं उनका भंडारं करते हैं और उत्सर्जित करते हैं सम्मिलित रूप से मूत्र उत्सर्जन तंत्र बनाते हैं इसमें एक जोड़ी व्रिक, एक जोड़ी मूत्रवाहिनी, एक मूत्राशय और एक मूत्रमार्ग होता है व्रिक में उत्पन्न मूत्र, मूत्रवाहिनियों से गुजर कर मूत्राशय में पहुँचता है यहां यह तब तक एकत्र होता है जब तक की यह मूत्र मार्ग के जर्ये बाहर ना निकल जाए व्रिक उदर में मेरु दंड के दोनों ओर एक-एक व्रिक होता है वे बड़े, लाल, भूरे और सेम की आकरिती के होते हैं दाएं ओर के वरिक्क की इस्थिती थोड़ी सी नीचे की ओर होती है। वरिक्क की अफदलता को नाभिका कहते हैं, जो हमेशा भीतर की ओर होती है। प्रतेक व्रिक लगभग दस लाख निस्यंदन एकक या व्रिक काणूं से बना होता है। एक व्यक्ति को स्वस्थ रखने में व्रिक का ठीक ठंग से काम करना बेहद आवशक होता है। व्रिक काणूं में व्रिक कानूं संवलित होकर व्रिक की चाल बनाते हैं और मध्य भाग में सीधा जाते हुए व्रिक की मज्जा का निर्मान करते हैं। वरिकाणू वरिक की कार्यात्मक एकाई होते हैं प्रतेक वरकाणू एक लंबी कुंडलित नली जैसी सनचना होता है जो रुधिर से नाइट्रोजन युक्त अप्शिष्टों को चानता है और मूद्र का निर्मान करता है यूरिया मूद्र में उपस्तित मुख्य नाइट्रोजन युक्त अप्शिष्ट होता है इसलिए मनिश एक उत्सर्जक के रूप में यूरियो टेलिक है मूद्र वाहिनिया ये लंबी, संक्री, पतली, भित्ति वाली नली जैसी सनरचनाएं होती हैं जो व्रिक्य की नभिका से प्रारंब होकर नीचे की तरफ जाती हुई मूद्राशय से मिलती है मूद्र वाहिनिया मूद्र को व्रिक्य से मूद्राशय तक क्रमा कुंचन द्वारा ले जाती है मूद्राशय मूद्राशय एक पतली भित्ति वाली, लचीली, नाश पाती के आगार की और प्रासारे थैली होती है जो उदर के निचले भाग में स्थित होती है मूत्राशय मूत्र की अस्थाई भंडारन करने की थैली होती है मूत्राशय कोमल मा स्पेशियों से बना होता है इसलिए यह तंत्रिका तंत्र के नियंत्रन में होता है यही बजा है कि हम मूत्र त्याग करने केक्षा को नियंत्रित कर सकते हैं मूत्र मार्ग मूत्र मार्ग एक मास पेशिये और नलीदार सनचना है, जो मूत्र आशे से शरीर के बाहर तक होता है. मूत्र मार्ग ही मूत्र को शरीर से बाहर निकालता है. बोमन संपुट बोमन संपुट दो भित्ती वाला एक कप होता है, जो वरिक्किय च्छाल में उपस्तित होता है. यहाँ सम्तल कोशिकाओं से बनी पतली और अर्धपारदर्शी उपकला का बना होता है. बोमन संपुट के विवर में रुधिर कोशिकाओं का एक गुच्छा होता है, जिसे ग्लो मेरूलस कहते हैं, यह अभिवाही धमनी के विभाजित होने के फल सरूप बनता है. बोमन संपुट और ग्लो मेरूलस को सम्मिलित रूप से मैल पीघी का अथवा विरिक्किये संपुट कहते हैं. ग्लो मेरूलस वो जगा है जहां दाप के अंतरगत चनन होता है, जिसे अती सूक्ष्म चनन कहते हैं. इस प्रकार बना हुआ निसियंद ग्लो मेरूलर अथवा विरिक्किये निसियंद कहलाता है. विरिक्किये नलिकाएं विरिक्किये नलिका लंबी और कुंडलित होती है तथा तीन भागों में बटी होती है. निकटस्थ सम्वलित नलिका, हैनले का लूप, दूरस्थ सम्वलित नलिका निकटस्थ सम्वलित नलिका वरिक का सम्वलित भाग होती है तथा वरिक्किये चाल में स्थित होती है यहां वरिक्किये निसियंद से सोडियम, कैल्शियम, अमीनो अमल इत्यादी का चैनित पुन्दराफ शोशन होता है हैले का लूप नलीका का यू आकरिती का भाग होता है तथा वरिक्किये मज्जा में उपस्तित होता है यहां दो शाखाओं का बना होता है अवरोही शाखा यहां पतली भित्ती की होती है तथा आरोही शाखा यहां मोटी भित्ती की बनी होती है अवरोही शाखा जल के लिए पारदर्शी होती है किन्तु खनिजों जैसे सोडियम क्लोराइट के लिए अपारदर्शी होती है आरोही शाखा खनीजों जैसे सोडियम क्लोराइट के लिए तो पारदर्शी होती है, किन्तु जल के लिए अपारदर्शी होती है, यहां मूद्र की सांद्रता बढ़ती है दूरस्त संवलित नलिका वह संवलित भाग है, जो वरिक्किये मज्जा में स्थित होता है, यह संग्राही नलिका में खुलता है व्रिक्किये निस्यंद में उपस्थित अधिक्तम जलकी मात्रा दूरस्त संवलित नलिका तथा संग्राही नलिका की भित्ती द्वारा पुनरफ शोशित हो जाती है। मूत्र का निर्माण रुधिर से वर्जय पदार्थों का चनन करना ही मूत्र निर्माण का उद्देश्य है। ठीक वैसे ही जैसे कार्बन डायोकसाइट रुधिर से फेपलों में अलग हो जाती है। नाइट्रोजन युग्द वर्जय पदार्थ जैसे यूरिया, यूरिक अमल रुधिर से वर्ख में अलग होते हैं। इसलिए इस पर कोई आश्चरे नहीं होना चाहिए। यदी वर्ख का आधार भूत चननतंद्र फेपलों जैसे ही पतली भित्ती वाली रुधिर कोशिकाओं का गुच्छा हो। वर्ख में प्रतेक रुधिर कोशिका गुच्छ नली के कप की आकरिती वाले छोड से संबध होता है, जिसमें मूत्र निसियंद एकत्रित होता है। प्रारंबिक निसियंद में कुछ पदार्थ जैसे गुलुकोज, अमीनो अमल, लवन और जल की बड़ी मात्रा उपस्तित होती है, जो नली का में मूत्र के आगे बढ़ने पर चयन द्वारा पुनरफशोशित हो जाती है। जल का पुनरफशोशन इस बात पर निर्भर करता है कि शरीर में जल की कितनी अतिरिक्त मात्रा उपस्तित है और उसमें घुले अप्शिस्थ पदार्थों की कितनी मात्रा है जिनका उत्सरजन होना है। मूत्र का भंडारण मूत्र आशे में तब तक होता है जब तक उसमें दबाओ इतना बढ़ जाए कि मूत्र मारक द्वारा मूत्र त्याग करने की एक्षा होने लगे। कृत्रीम व्रिक रुधिर अपोहन व्रिक जीवित रहने के लिए अनिवार अंग है। भी हो सकती है। व्रिक के कारे बंद कर देने की स्थिती में कृत्रिम व्रिक का उप्योग किया जा सकता है जो नाइट्रोजन युक्त वर्जय पदार्थों को रुधिर से अपोहन द्वारा हटाने का उपकरण है। कृत्रिम व्रिकों में बहुत सी नलिकाएं जिनमें एक अर्ध पारदर्शी रेखा होती है अपोहन विलियन से भरी टंकी में डूबी होती है। इस द्रव का परासरण दाब रुधिर के परासरण दाब के बराबर होता है लेकिन इसमें नाइट्रोजन युक्त वर्जय पदार्थ नहीं होते हैं। रुगी का रुधिर इनहीं नलिकाएं से होकर गुजरता है। यहां से गुजरते समय रुधिर में उपस्थिद वर्जय पदार्थ विसरण द्वारा अपोहन विलियन में चले जाते हैं शुद्ध रुधिर को पुनाहरोगी के शरीर में भीज दिया जाता है यहां वर्जय की कार्य प्रणाली के ही समान है लेकिन यह अलग है क्योंकि इसमें पुनरव शोशन नहीं होता है साधारण तिया एक स्वस्थ व्यस्क के वर्जय में प्रति दिन 180 लीटर प्रारंभिक निसियंद बनता है हालकी प्रति दिन उत्सर्जिद मातरा एक या दो लीटर ही होती है क्योंकि बाकी बचा निसियंद व्रिक नलिकाओं में पुनरव शोशित हो जाता है पौधो में उत्सर्जन पौधो में उत्सर्जन पश्यों से अलग दूसरे ही तरह से होता है प्रकाश संशिलेशन के समय बनी ऑक्सीजन ही इनमें वर्जय पदार्थ होती है हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि पौधे कार्बन डायोकसाइट और ऑक्सीजन का किस प्रकार नियमन करते हैं वे वाश पौध सर्जन द्वारा जल की अतरिक्त मात्रा को उत्सर्जित कर देते हैं दूसरे अप्शिष्ट पदार्थ उनके उत्तकों में उपस्थित मृत कोशिकाओं में रहते हैं पौधों को अपने कुछ भागों जैसे पत्तियों को खोकर ही वर्जय पदार्थों से छुटकारा मिलता है बहुत से अप्शिष्ट पदार्थों का भंडारण कोशिकी रिक्तिकाओं में होता है वर्जय पदार्थ पत्तियों में एकत्रित हो जाते हैं जो बाद में तूट जाती है दूसरे वर्जय पदार्थ जैसे रेजिन और गूंद पुराने जाइलम में एकत्रित होते हैं पौधे कुछ अप्शिस्ट पदार्थों को अपने आसपास की मृदा में भी उच्सरजित करते हैं क्या आप जानते हैं? शरीर से मूत्र को बाहर निकालना मिक्चुरिशन है जिसे साधरन तया मूत्र तयाक करना कहते हैं मदुमेह में गलाइको जूरिया नाम की शरकरा की मात्रा बढ़ जाती है एक सामाने व्यक्ति एक दिन में 1.5 से 1.8 लीटर मूत्र का तयाक करता है मादा में मूत्र वाहिनी से केवल मूत्र आता है जबकि नर्मे मूत्र और शुक्राणू दोनों इसलिए नर्मे इसे मूत्र जनन नलिका कहते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं उस्सरजन में नाइट्रोजन युक्त वर्जे पदार्थों को बाहर निकाला जाता है जबकि ओस्मो रेगुलेशन में शरीर द्रव में जल की मात्रा को नियंत्रित किया जाता है अलग-अलग पशों में अलग-अलग उस्सरजी अंग होते हैं जबकि निम्नस्त्रिय जीवों में शरीर की त्वचा से ही उस्सरजन होता है मनिशिक का उस्सरजन तंत्र व्रिक, मूत्रवाहिनियों, मूत्राशय और मूत्रमार्ग से मिलकर बना होता है व्रिक में उस्सरजी इकाईयां होती हैं जिन्हें व्रिकाणू कहते हैं प्रतेक व्रिकाणू बोमन संपुट और व्रिक्ये नलिका से मिलकर बना होता है पुक्ष्म छनन होता है, जबकि व्रिख्ये नलिकाओं में चैनित पुनरव शोशन होता है। रुधिर अपोहन उस स्व्यक्ति के रुधिर से नैटोजन युक्त वर्जय पदार्थों को क्रित्रिम व्रिक्य की सहता से निकालने की क्रिया है जिसका व्रिक्य खराब हो जगा हो पौधों में आक्सीजन और अतरिक्त जल रंधरों द्वारा बाहर निकल जाता है झालने की सहता है